आज हम बनाते हैं आलू और गोभी की सूखी हुई मसाले वाली सब्ज़ी, जो कि बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही कम टाइम में बन जाता है। जिसके लिए देखिए आलू को इस तरीके से काट लिए हैं और गोभी को भी टुकड़ों में काट लेंगे। फिर एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे और तेल जब गरम हो जाए फिर इसमें हम गोभी डाल देंगे और गोभी को हम पाँच से सात मिनट तक इसे हम भुनेंगे। और देख रहे हैं गोभी को मीडियम फ्लेम पर ही भुनेंगे और गोभी को ज़्यादा ना छोटा टुकड़ा ना ज़्यादा बड़ा टुकड़ा काटेंगे, मीडियम साइज़ के काटेंगे और इसे ढक देते हैं ताकि तेल के छींटे उड़े नहीं और बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे। लगभग चार से पाँच मिनट जब अच्छे से भुन जाए, जब इसमें लाल लाल छींटे दिखने लगे, तब तक इस गोभी को हम भुनेंगे। और आप देख सकते हैं गोभी यहाँ कितना अच्छा भुन चुका है। तो चलिए इसमें कटे हुए आलू को भी डाल देते हैं। अब आलू और गोभी को भी मिक्स करके तीन से चार मिनट के लिए भुनेंगे ताकि आलू और गोभी दोनों पक जाए। और यहाँ देखिए गोभी लगभग भुनने के कगार पर ही है, तब इसे ढक देते हैं और दो से तीन मिनट के लिए और इसे हम भून लेते हैं। और यहाँ देखिए आलू और गोभी में कितना अच्छा कलर आ चुका है और गोभी और आलू लगभग तेल में फ्राई होकर यहाँ पक ही चुका है। तो चलिए अब ये आलू और गोभी को निकाल लेते हैं। फिर सेम कढ़ाई में डाल देंगे थोड़ा सा जीरा और दो सूखी हुई लाल मिर्च। जब दोनों अच्छे से भुन जाए फिर इसमें कूटा हुआ अदरक लहसुन डालेंगे और जब तक एक मिनट के लिए लगभग इसे चला लेंगे ताकि अदरक और लहसुन का फ्लेवर पूरा तेल में चले जाए। फिर इसमें दो मीडियम साइज़ का कटा हुआ प्याज डालेंगे और आप देख सकते हैं किस तरीके का लंबे लंबे तरीके से प्याज को काटेंगे, इससे बहुत अच्छे फ्राई भिंडी में टेस्ट आता है। और यहीं पर हम स्वाद के हिसाब से नमक डाल देंगे ताकि प्याज भी हमारा अच्छे तरीके से पक जाए। और इसे भी हम ढकते हुए लगभग पाँच से सात मिनट तक भुनेंगे जब तक कि प्याज का कलर ना चेंज हो। और यहाँ देखिए बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे और प्याज का कलर भी कितना अच्छा चेंज हो चुका है। तो बस हमारा प्याज भुन चुका है। अब इसमें हम दो मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर डाल देंगे और टमाटर और प्याज को भी लगभग दो मिनट के लिए इसी तरीके से पकाएंगे। और यहाँ देखिए मसाला डालते हैं, जिसमें डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च और बस थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे। और ये सब्ज़ी में मसाला आप ज़्यादा ना डालें क्योंकि सूखी हुई सब्ज़ी है तो मसाला जितना कम डालेंगे टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा, बस फ्लेवर अच्छा होना चाहिए।
और थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि मसाला हमारा अच्छे से भुन जाए और इसे हम ढक के लगभग पाँच से सात मिनट तक लिए भुनने देंगे। और बीच में इसे हम चेक करते रहेंगे और चलाते रहेंगे ताकि हमारा प्याज और ये टमाटर अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो जाए और मसाला भी भुन जाए। और यहाँ देखिए चार से पाँच मिनट में हमारा मसाला भुन चुका है तो इसमें फ्राई किया हुआ आलू और गोभी दोनों डाल देंगे। और डालने के बाद इसे मिक्स करते हुए चलाएँगे ताकि सारा फ्लेवर अच्छे तरीके से आलू और गोभी में मिक्स हो जाए। और इसे ढक के बस पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। और पाँच मिनट के बाद इसे चला देंगे और ये देखिए आलू गोभी की सब्ज़ी कितना अच्छा बन चुका है। तब इसमें हम कटे हुए धनिया पत्ता और थोड़ा सा कस, कसूरी मेथी डालेंगे। कसूरी मेथी से आलू गोभी में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और इसे एक बार मिक्स करके ढक देते हैं और पाँच मिनट के बाद इसे हम सर्व करेंगे। और ये देखिए हमारे आलू गोभी की सूखी हुई मसाले वाली सब्ज़ी कितना अच्छा बन चुका है और देख सकते हैं ये देखने में ही कितना टेस्टी दिख रहा है। तो चलिए फ्रेंड, gobhi ki recipe आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ अगली recipe.